नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। AIIMS में ग्रुप सी लेवल की एक नई भर्ती आ गई है दोस्तों, जिसके अंतर्गत ऑफिस अटेंडेंट, ठीक है, एमटीएस, लिफ्ट ऑपरेटर, ऐसे बहुत सारी पदों पे भर्ती निकल करके आई है। और ये जो वैकेंसी है ना दोस्तों, सीआरई के अंतर्गत आई है। अब सीआरई होता क्या है? एक कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन। ये जितने भी AIIMS है ना, AIIMS जितने भी है, जैसे AIIMS बिलासपुर हो गया, AIIMS भोपा, भोपाल हो गया, AIIMS नागपुर हो गया, AIIMS पटना हो गया, ये सभी जितने भी AIIMS है ना, सभी AIIMS में एक साथ वैकेंसी ग्रुप सी और ग्रुप बी लेवल की आई है दोस्तों। एक बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए, अगर आप दसवीं पास है तब भी आपके लिए वैकेंसी है, बारहवीं पास है तब भी आपके लिए वैकेंसी है दोस्तों। और ये जो वैकेंसी है ना दोस्तों, सेंट्रल लेवल की परमानेंट सरकारी नौकरी है। एक सुंदर बढ़िया मौका है आप सभी के पास सेंट्रल गवर्नमेंट की नई भर्ती में ज्वाइन होने का। और एक चीज बता दूं, AIIMS में जब भी वैकेंसी आती है तो इसका प्रोसेस दो से तीन महीना के अंतर्गत पूरा कंप्लीट कर दिया जाता है, यानी कि दो से तीन महीना के अंतर्गत आपको ज्वाइनिंग करा दिया जाता है एग्जाम वगैरह लेकर के। तो सारा कुछ इसी वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं, ए टू जेड क्वालिफिकेशन से लेकर के सैलरी से लेकर के सब कुछ दोस्तों, ठीक है। बस आप लोगों से मेरा एक ही मांग है, एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूं दोस्तों, AIIMS में ग्रुप बी और ग्रुप सी का नई वैकेंसी सीआरई के अंतर्गत आ गई है, ठीक है। टोटल जो वैकेंसी की बात करूं, टोटल पोस्ट तीन हजार छत्तीस पदों पे नई भर्ती आई है। अब ये 3036 पोस्ट ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और ये जान लीजिए, अपने नजदीक में ही आप अपना एग्जाम सेंटर चुन सकते हैं, ठीक है। अप्लाई डेट, तो इसका अप्लाई डेट ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है। 17 नवंबर 2023 से 1 दिसंबर 2023 तक इसका लास्ट डेट है दोस्तों, ठीक है। अब इसके बाद इसमें एज क्राइटेरिया क्या है, तो इस वैकेंसी में ना एज जो है ना दोस्तों 18 से 30 साल के बीच रखी गई है, ठीक है। कई पोस्ट में 18 से 35 साल तक भी है, लेकिन 18 से 30, 18 से 27 ऐसे है, ठीक है। एससी एसटी हो तो 5 साल की छूट एज पर गवर्नमेंट के नियम के अनुसार जो मिलता है वो मिलेगा। ओबीसी हो तो 3 साल की छूट मिलेगा, ठीक है दोस्तों। ये तो एज में आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। दूसरा में एमटीएस हो गया, ऑफिस असिस्टेंट हो गया, ये सब में 18 से 25 साल होता है। लेकिन AIIMS में जब भी वैकेंसी आती है ना एमटीएस का, तब तब दोस्तों ये बात ध्यान दीजिएगा, अगर आपका जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो 18 से 30 साल तक लेता है, ठीक है। और उसके बाद अगर रिजर्व कैटेगरी है तो एज पर नियम के अनुसार आपको छूट मिलेगा, ठीक है। ऑल इंडिया के मेल फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। योग्यता ओनली टेंथ पास रखी गई है, तो टेंथ पास के लिए बहुत सारी वैकेंसी है और ट्वेल्थ पास के लिए बहुत सारी वैकेंसी है, ठीक है। सारा कुछ वैकेंसी के चलिए नीचे मैं बताने वाला हूं, ठीक है। अब पदों का विवरण, पदों के विवरण में मैं बता दूं दोस्तों, सबसे पहले में आ जाता है एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ दसवीं पास वैकेंसी है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है दोस्तों लिफ्ट ऑपरेटर। लिफ्ट ऑपरेटर मतलब जहां पे हॉस्पिटल वगैरह है ना दोस्तों, वहां पे लिफ्ट रहता है एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तीसरे फ्लोर में जाने के लिए, तो वो लिफ्ट को आपको ऑपरेट करना है। पेशेंट हो गया, कोई स्टाफ हो गया, अगर वो लिफ्ट में जाते हैं तो आपसे बोलेंगे तीन नंबर में जाना है, दो नंबर में जाना है, तो आपको वहां से लेकर के जाना है, ठीक है। तो ये आपका काम रहेगा। तीसरा है ऑफिस अटेंडेंट ग्रेड टू, तो ये भी टेंथ पास लेवल की वैकेंसी है, सबसे बढ़िया ये समझ लीजिए, ठीक है। चौथा है फायर टेक्नीशियन, ये ट्वेल्थ पास वैकेंसी है, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, ये बात आप जान लीजिए, ठीक है। पांचवा है यूडीसी यानी कि अपर डिवीजन क्लर्क, ये है दोस्तों डिग्री पास, यानी कि आप कॉलेज पास हो, स्नातक पास हो, चाहे बीए के हो, बीएससी के हो, बीकॉम के हो, आप एलिजिबल हो। छठवां है दोस्तों सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, ये भी कॉलेज पास है यानी कि डिग्री पास। उसके बाद स्टाफ नर्स हो तो स्टाफ नर्स के बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट करते रहते हैं, स्टाफ नर्स की वैकेंसी आएगी तो बताना बताना। तो स्टाफ नर्स में मैं बता दूं दोस्तों, सीनियर स्टाफ नर्स की भी वैकेंसी है, स्टाफ नर्स की भी वैकेंसी, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। तो ये आप जान लीजिए। आठवां है डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी वैकेंसी है, ठीक है। नौवां दोस्तों प्राइवेट सेक्रेटरी, इसका भी वैकेंसी है, ये डिग्री पास है। दसवां स्टेनो का वैकेंसी है, प्लम्बर का वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी जो आईटीआई की है उनके लिए मैं बता रहा हूँ, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, ये सब की वैकेंसी आई है। एक सुनहरा मौका है आप सभी के पास, ठीक है दोस्तों, इन सभी पदों में अप्लाई करने का, ठीक है। ऐसे और बहुत सारे वैकेंसी आई है, अकाउंटेंट वगैरह हो गया, ये सब वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। तो मैं सिर्फ आप लोगों को वही वैकेंसी बता रहा हूं दोस्तों जिसका क्वालिफिकेशन हर किसी के पास होता है। ज्यादातर वैकेंसी दसवीं तो ज्यादातर सभी कैंडिडेट पास रहते हैं, बारहवीं सभी कैंडिडेट पास रहते हैं, कॉलेज बहुत सारे आजकल कैंडिडेट स्नातक पास हुए हैं, तो उन सब के लिए ही मैं ये सब वैकेंसी चुन करके आप लोगों को बताया। और जो जो आईटीआई के हैं वो लोग इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर ये सब में भी अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। अब इस वैकेंसी में ना सिलेक्शन प्रोसेस एकदम इजी है। सिलेक्शन कैसे लेना है चलिए मैं बताता हूं। और एक चीज बता दूं, किसी भी प्रकार का इस वैकेंसी में निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप अगर एग्जाम देने जाते हो तो इस चीज का आपको बेनिफिट मिलेगा। आपको अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तब भी आप हल कर सकते हो। तो सबसे पहले इसमें पासिंग मार्क्स मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो जनरल कैंडिडेट हो, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हो, तो चालीस परसेंट आपका पासिंग मार्क्स है। तो पासिंग मार्क्स चालीस परसेंट है, तो टोटल क्वेश्चन, चलिए दोस्तों पहले तो सिलेक्शन प्रोसेस ही बता देता हूं, क्योंकि देखिए आपको नंबर पता नहीं चलेगा तो 40 परसेंट अस्सी परसेंट तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले बता दूं सिलेक्शन प्रोसेस इसमें, तो पहला तो रिटन एग्जाम होने वाला है दोस्तों, दूसरा स्किल टेस्ट। अब स्किल टेस्ट किसमें होगा, जिस पोस्ट में रिक्वायरमेंट रहेगा, ठीक है। अब जैसे कि आप इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर में फॉर्म अप्लाई किया तो स्वाभाविक सी बात है इसमें तो आपको स्किल टेस्ट देना ही पड़ेगा, ठीक है। और ऐसी ही दोस्तों स्टेनो हो गया तो इसमें स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, तो ऐसे पोस्ट में तो स्किल टेस्ट देना ही पड़ेगा टाइपिंग का। तो ये सब छोड़िए, तो जो डाटा एंट्री ऑपरेटर में अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको मैं पहले बता दूं, अगर आपको टाइपिंग आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका मेडिकल। तो ये मेडिकल आपको क्या करना रहता है, नजदीकी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में जाकर के मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है, उसको लेकर के जाके सबमिट करना रहता है, ठीक है। तो बस इतना ही है दोस्तों। इसके बाद इसमें सिलेबस, तो सिलेबस में बता दूं दोस्तों 80 क्वेश्चन रहेगा, 80 क्वेश्चन रहेगा टोटल, 80 मार्क्स का, ठीक है। 90 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, दो सेक्शन में रहेगा 45-45 मिनट का, ठीक है, 45-45 मिनट का, और किसी भी प्रकार का निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, तो सबसे बढ़िया यही है, अच्छा चीज है, ठीक है। अब देखिए पहला तो रहेगा रीजनिंग, 10 क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, 10 मार्क्स का। दूसरा रहेगा दोस्तों general awareness plus computer knowledge, 10 question रहेगा, 10 मार्क्स का, ठीक है। तीसरा रहेगा दोस्तों मैथ्स, 10 क्वेश्चन रहेगा, 10 मार्क्स का, ठीक है। चौथा रहेगा दोस्तों इंग्लिश, 10 क्वेश्चन रहेगा, 10 मार्क्स का। पांचवा रहेगा सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो ये चार है ना दोस्तों, reasoning, general awareness, maths, English, ये सब के लिए आपको 45 मिनट टाइम मिलेगा, ठीक है। उसके बाद जो पांचवा है सब्जेक्ट से रिलेटेड, जैसे आप अगर नर्सिंग में अप्लाई करना चाहते हो तो नर्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा 40 ठो, इस प्रकार से टोटल 40 क्वेश्चन रहेगा, 40 मार्क्स का, और, और ये इसमें भी आपको 45 मिनट का टाइम मिलेगा, तो टोटल हो गया 90 मिनट, ठीक है। और किसी भी प्रकार का निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, तो ये बात आप जान लीजिए। अगर आप किसी क्वेश्चन का आ, नहीं जानते हैं आंसर तो उसको ब्लैंक छोड़ के नहीं आइएगा, उसको टिक लगा दीजिएगा, तो ये बात आप लोग जान लीजिए दोस्तों। अब इसमें एक मोस्ट चीज आता है दोस्तों, आखिर इसमें पासिंग मार्क्स कितना है, तो पासिंग मार्क्स जनरल ईडब्ल्यूएस का 40%, तो 80 का 40% निकाल लो भैया, 80 का 40% के 32 नंबर के आसपास आएगा, ठीक है। उसके बाद ओबीसी, तो ओबीसी का 80 का 35% निकाल लो, 28 नंबर, ठीक है। एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी का 30, तीस परसेंट तो 24 नंबर, तो ये पासिंग नंबर है, ठीक है। तो जनरल ईडब्ल्यूएस का 32 मार्क्स 80 में, ओबीसी का 28 नंबर, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी का 24 नंबर, ये पासिंग मार्क्स है दोस्तों। तो इस वैकेंसी के बारे में अभी तक आपको अगर पता नहीं है ना दोस्तों, तो आज मैंने बता दिया, और इसका अप्लाई का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, ठीक है। तो वहां से जा करके आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है, और वहीं से जा करके आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों मेरा टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हूं, वहां पे जाकर के आप टेलीग्राम में जुड़ जाइए, आपको डेली नई नई भर्ती का अपडेट मिलेगा, ठीक है। ये ग्रुप सी वैकेंसी है, ठीक है। ऐसा वैकेंसी ना दोस्तों, कई ऐसे वेबसाइट होते हैं ना जो पांच दिन दस दिन बाद अपना वेबसाइट में अपडेट करते हैं, क्योंकि देखिए आप अगर भरोसे में रहोगे उनके तो फिर मैं नहीं बोल सकता दोस्तों। देखिए मैं आप लोगों को जेन्युइन जानकारी देता हूं हमेशा, ठीक है, ये बात आप लोग जान लीजिए। आपको मैं लिंक हमेशा प्रोवाइड करता हूं डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर के क्रॉस चेक कर सकते हो या फिर गूगल में आप सर्च कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। कभी आपको गलत सलाह नहीं देगा, ये बात आप लोग जान लो। और डेली आपको नई नई भर्ती का अपडेट दिन में दो बार आपको इस चैनल पे मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो ना, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए दोस्तों, आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है, ठीक है। और बता दूं दोस्तों, ऐसे बहुत सारी वैकेंसी आती है, ठीक है, AIIMS के अंतर्गत भी आती है, AIIMS के अंतर्गत हॉस्टल वार्डन की भी वैकेंसी आती है, ये बात आप जान लो। तो ऐसे भी वैकेंसी है और इन सभी वैकेंसी का जो पीडीएफ है ना वो मैंने टेलीग्राम चैनल में डाला हुआ है। और इसका आप अगर अपने से डाउनलोड करना चाहते हो पीडीएफ तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, वहां से जाकर के डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। और डेली नई नई अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।